अवार्ट फंक्शन की बात हो और अपनी ड्रेसिस को लेकर सुर्ख्याना बटोरे ये तो हो ही नहीं सकता एक दूसरे से बेस दिखने के लिए इन हीरोईन्स में सबसे सुन्दर दिखने की होड मची रहती है ऐसे में अक्ट्रेसिस अलग लग डिजाइनर्स की ड्रेसिस पहन कराती है सेल्ब इंडर्स्ट्री का सबसे एहम अवार्ड माने जाने वाला आइफा अवार्ड हाली में न्यूयोक में आयोचित हुआ इस इवेंट में जहां एक तरफ शाहित कपूर और उनकी पतनी मीरा राजबूत के लवी डवी मूमेंस देखने को मिले तो वहीं दूसी तरफ भी टाउन की स्टाइलिश अक्ट्रोसिस का चलवा भी देखने को मिला तो चलिए आपको दिखाते हैं ऐसी कौनसी अक्ट्रिस हैं जिनों ने ग्रीन कार्पिट पे अपने ग्लामरस लुक से सभी को घाल कर दिया सभी को अपने आक्टिंग से दिवाना बनाने वाली आलिया आलिया वार्ड नाइट के दोरान और शोल्डर सीक्वेंट गाउन में काफी स्टनिंग लग रही थी इस ब्यूटिफुल ड्रेस के साथ आलिया ने डायमेंड स्टर्स पहने हुए थे आइफा वार्ड के मौके पर शिल्पा शेटी अपने पती राज कुंदरा के साथ ग्रीन कार्पिट पर दिखी जहां उन्होंने मोल्टन रोज गोल्ड लेम गाउन पहना हुआ था इस गाउन में शिल्पा बहुत खुबसूरत और होट लग रही थी कभी शीला बन कर तो कभी चिकनी चमेली बन कर सभी के दिल में एक खास जगा बनाने वाली कच्रीना कैफ आइफा वार्ड नाइट के दुरान भी काफी खुबसूरत लग रही थी और भई लगे भी क्यूना आखिर मैडम का बर्डे जथा स्नोव क्रिस्टल फॉर्स गाउन पहने कच्रीना किसी प्रिंसेस से कम नहीं लग रही थी शत्रगंजीना की लगली बेटी सुनाक्षी भी इस इवन्ट में काफी स्टनिंग लग रही थी उन्होंने लेबर जोईस रेड गाउन पहना था इतना ही नहीं उन्हें ट्रजिशनल लुक में भी क्याप्चर किया गया फिल्म MS धोनी द अंटोल्ड स्टोरी से बॉलिवट में डेब्यू करने वाली दिशा दिशा भी सिल्वर शेर गाउन में काफी खूबसूरत लग रही थी बता दे दिशा को बेस्ट डेब्यू फीमेल का वाट मिला है नमबर सिक्स पाशा बासू होट इन सेक्सी ये दो वर्ड्स ऐसे है जो विपाशा बासू पर पिल्कुल सूट करते है जी हाँ आइफा वाट के दौरान भी विपाशा बेहद होट लग रही थी उनने गोल्ड इंसेंबल विद फिश्टेल हम पहना हुआ था नमफ न्यूस की रिपोर्ट